हेई, कैसे हैं, ठीक टाक, मज़मे, फिट फाइन, मैं आपको वेलकम कहता हूँ, आपके 23rd HTML5 and CSS3 Tutorial में, जो के ifactner.com HTML5 and CSS3 Tutorial सीरीज का हिस्सा है और इस tutorial में, दोस्तों, हम अपने left bar को और articles को, जो है, जो के section के अंदर है, उनको stylize करेंगे अभी तक हम देखते हैं, कि हमारा जो page है, उसमें हमने अपने top या header को stylize कर लिया है और हमने अपनी navigation bar को stylize कर लिया है और अब हमने अपने left bar को और अपने articles के sections के अंदर है, उनको stylize करना है एक चीज़ जो मुझे अभी नज़र आई है, दोस्तों कि यह देखें, कि हमारा जो navigation bar है उसमें जो मैंने padding दी थी, links की, वो तो मैं padding दे चुका हूँ, लेकिन उसमें देखें, यह padding भी आ रही है लेकिन यह जो black line है, यह जो हमारा navigation का background color है, वो काफी पतला है इसको थोड़ा सा हमने stylize कर देते हैं, और उसके लिए मैं सिर्फ simple newtext.css में जाके, top underscore nevo के selector में, जो मैंने इसी ताँ यह li की padding 10 pixels दी होई है इसके भी मैं padding को 10 pixels दे देता हूँ, इसको मैं save कर लेता हूँ, और इसका effect हम check करते हैं, तो यह देखें कि यह खुबसूरत हो गया है, थोड़ा यानि कि हमाए home, tutorials और contact me के ऊपर, नीचे और left side पे भी, यह जो black, यह जो selector था, इसमें padding आ गई है, जिसे यह थोड़ा सा खुबसूरत लगने लग गया है और अब हम काम करते हैं, अपने left bar को और अपने articles को एक ही line में लाने के लिए, या इस ताँ stylize करने के लिए तो उसके लिए दोस्तों, यह जो मेरी, अब मैं scroll down किया है, और में पास जो left underscore side है, वो basically हमारी side bar है ठीके जा, यह मैंने html page को open किया, और यह basically हमारे पास side bar में कुछ चीजें आ रही है, और अब मैं यहाँ पे अपने css file में जाके left underscore side bar के अंदर, इसकी जो float की property है, उसको मैं left कर देता हूँ, कि वो left side पे by default, अब left side पे आने लग जाए, और इसके अलावा, जो है, इसका जो weight है, वो हमने सोचा था, कि वो तक्रीबन 240 pixels होगी, तो इस हुज़े से अभी हमें, इसमें कोई padding और margin वगेरा नहीं दिये, तो इस हुज़े से इसकी जो total width है, उसको मैं 240 pixels ही रहने देता हूँ, और यह मैं इसको एक दफ़ा save कर लेता हूँ, और अभी जाके हम चेक करते हैं, कि हमारा क्या effect हुआ, तो अब यह देखें, कि हमारी जो left bar है, वो left side पे float हो चुकी है, और वो 240 pixels का space ले रही है, और बाकी जुचनी space थी, जो कि 960-240, calculator open करो भाई, तो 960-240, तो 720 pixels जो है, इस वक्त हमारे articles जो है, वो आ रहे हैं, लेकिन दूस्तों, अब हम चाहते ही हैं, कि हमारे articles तो एक इस format में आए, तो उस काम के लिए, हम अपने article की जो class है, जो कि हमने section के अंदर एक article की class दी थी, क्योंकि हमारे ये जो दूनों articles हैं, ये इस class से belong करते हैं, और हम एक साथ ही इनके उपर effect supply करना चाहते हैं, इस हुझा से हमने id के बज़ाए इनको class का member बना दिया था, क्योंकि ये एक से ज़ादा elements थे, और अब मैं क्या करूंगा, अपने newtext.css में जाके, इसको भी article को हम float करा देंगे, left side पे, ठीक है जी, और हम देखते हैं कि mock-up में इनके देम्यान और उपर नीचे थोड़ी spacing भी है, तो उस हुझा से हम वो spacing देने के लिए, padding की property को भी use कर सकते हैं, या फिर margin की property को भी use कर सकते हैं, margin जो होता है, वो आपके ये जो section है, इसके बाहर पर हमने basically spacing देनी है, white color की जो section में है, ठीक है जी, इस वज़े से हम margin यूज़ करेंगे, और padding अगर हम use करते हैं, तो ये HTML के ऊपर green के साथ spacing आ जाती, जो कि हम नहीं चाहरे, तो इस वज़े से मैं यहाँ पे, कहता हूँ के margin margin जो है, वो मारिन ने, मारिन एक बहुत अची movie थी, लेकिन series थी, लेकिन ये margin है भाई, तो ये 10 pixels, top, right, left, bottom, left, ये देखें, ये मैं इसले कहता हूँ कि क्यों है, ये clockwise होता है, 10 pixel, 10 pixel, 10 pixel, 10 pixel, 10 pixel, top, right, bottom, left, ये ऐसे clock चलती है, उससां ये, वो कता है, तो मैंने ये shorthand property हो गया margin 10 pixels, और अब देखें कि 10 pixels हो तो गया, और अब हमारे पास, जो है, वो है, 720 pixels, लेकिन 10 pixels का मतलब है कि left, right से 10 or 10 pixels, और इसी तान दूसरे article भी 10 or 10 pixels, यानि कि आप minus 40 pixels कर देंगे, ठीके जी, और इसको divided by 2 कर देंगे, तो ये 3 40 pixels है, to be on the safer side, जो है, मैं अपने article की width जो है, वो दे देता हूँ, 330 pixels, ठीके जी, और अगर आप height भी देना चाहिए, कि minimum height इसकी ये होनी चाहिए, तो वो भी आप दे सकते हैं, और इसकी मैं height दे देता हूँ, 150 pixels, ठीके जी, ये properties set करने के बाद मैं अपने page पे गया, अपने page को मैं refresh करता हूँ, कि हमारे articles जो हैं, वो एक दूसरे के सामने आचुके हैं, लेकिन उसके साथ थोड़ा problem ही है, कि जो हमारा footer है, वो हमारे बिलकुल articles के नीचे लगा हुआ है, जबकि mock up में हमारा footer होना चाहिए, वो navigation bar, left sidebar और articles, यानि कि जो section है, उसके नीचे आना चाहिए, तो वो काम करने के लिए मैं सिर्फ footer में जाऊंगा, और इसकी जो float की property है, यानि कि मैं कर दूँगा कि इसके floating ना करो, बलके both को clear कर दो, और इसके, let's suppose, इसको मैं save करता हूँ, और जाकि मैं इसको page में refresh करता हूँ, तो ये देखें, अब ये नीचे आ गया, और इसकी जो texture line है, अब हम इसको center में कर देते हैं, ताकि ये थोड़ा सा, खुबसूरत नजर आए, खुबसीरत तो है, लेकिन इसके साथ साथ, ये खुबसीरत, खुबसूरत भी नजर आए, तो हम कहते हैं कि texture line जो है, वो center कर दो, और इसको हम save कर लेते हैं, और अब मैं चाकि इसको refresh करता हूँ, तो ये basically center line हो गया, अब दोस्तों, ये हमारे पास articles आ रहे हैं, लेकिन अगर आपको याद हो, तो हमने अपने newtext.html में अपने articles का क्या क्या था, उनका special headers भी दिये थे, उनके special footers भी दिये थे, तो next tutorial में हम अपने articles के headers को, और footers को basically, क्या करेंगे, stylize करना सिखेंगे, तो दोस्तों मिलते हैं, nextifactner.com, html5 and css3 tutorial में, अगर आपको ये tutorial पसंद आया है, तो please like का button प्रेस करें, और code और logos औगरा के लिए, और written explanation के लिए, kindly ifactner.com को visit करें, टेक कियर, बाबाई